Hello guys, welcome to Unacademy UPPSC. मैं Khushboo Chaturvedi एक बार फिर से हूं आपके सामने और आपकी आज की Current Affairs डिस्कस करने के लिए, जो कि 29 अप्रैल 2020 की Current Affairs है। एंड आपकी आज की जो Current Affairs है ये वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है जैसे कि आपकी रोज की Current Affairs होती है। मैं आपको बता देती हूँ कि आप इस पूरी की पूरी Current Affairs का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं इसी वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के। वीडियो का या आपका टेलीग्राम चैनल का एक लिंक है, उस लिंक के ऊपर आप जाकर ये क्लिक करेंगे तो आपको आराम से ये पीडीएफ मिल जाएगा। सो बहुत ईजी है। Then आपको बता दूं कि ये पूरा का पूरा जो Current Affairs है आपके सारे के सारे एग्जामिनेशन जो कि कंडक्ट कराए जाएंगे UPPSC के द्वारा, उन सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खैर स्टार्ट कर लेते हैं। आपका जो क्विज है या Current Affairs के जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार है। आपसे बोला जा रहा है कि जरीना हाशमी, ठीक है, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, वह डैश हैं, वह एक थी, क्या थी भाई आपकी जरीना हाशमी एक भारतीय कलाकार थी। मैंने आंसर बता दिया है, इसके बारे में जो डिटेल्स है मैं आपको बता देती हूँ। भाई आ, कलाकार थी ये जरीना हाशमी, इनका हाल ही में 83 इयर्स की आयु में निधन हो गया। जरीना हाशमी संयुक्त राज्य अमेरिका में रहने और काम करने वाली एक भारतीय कलाकार थी। आपको बता दूं कि अलीगढ़ में साल 1937 में जन्मी जरीना हाशमी के काम में देश के विभाजन और निर्वासन की त्रासदी खूब नजर आती है। जरीना हाशमी के पिता शेख अब्दुल रशीद अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय एएमयू में इतिहास के प्रोफेसर थे। जरीना हाशमी ने एएमयू में गणित का अध्ययन किया और हाथ और साद हाशमी से शादी की, जो 21 साल की उम्र में विदेश सेवा में थे। वह एक आधुनिक, धर्मनिरपेक्ष और स्वतंत्र महिला थी। सो ये आपकी जरीना हाशमी के बारे में डिटेल है। आपको बता दूं कि उनके काम में ड्राइंग, प्रिंट मेकिंग और मूर्तिकला शामिल थे। मिनिमलिस्ट आंदोलन से संबद्ध उनके काम ने दर्शकों से अध्यात्म प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए अमूर्त और ज्यामितीय रूपों का उपयोग किया है। वे अपनी नक्काशी और वुड ब्लॉक प्रिंट्स की श्रृंखला के लिए सबसे ज्यादा जानी जाती हैं। उन्होंने दक्षिण एशिया के प्रमुख कलाकारों में से एक के रूप में अंतर्राष्ट्रीय कला जगत में एक अपनी अमिट छाप छोड़ी हुई है, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा याद करी जाएंगी। सो ये हैं आपकी जरीना हाशमी, इनको आप देख लीजिए। Then आते हैं आते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। आपसे बोल रहे हैं कि उड़ीसा उच्च न्यायालय के इकतीसवें, इसको याद रखिएगा क्योंकि आपसे पूछा आता है, चाहे वो आपका सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो उड़ीसा का एग्जामिनेशन हो, चाहे वो यूपी का एग्जामिनेशन हो, आपको याद रखना है कि इकतीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है। आपको बता दूं कि जस्टिस मोहम्मद रफीक ने शपथ ली है as an thirty first chief justice of Odisha high court. So इसके बारे में देख लेंगे। जस्टिस मोहम्मद रफीक ने 27 अप्रैल 2020 को उड़ीसा उच्च न्यायालय के इकतीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली। जस्टिस रफीक इससे पहले मेघालय हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। सुप्रीम कोर्ट के प्रावधान, ये याद रखिएगा कि मेघालय के आपके हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे।
सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश की सलाह पर राष्ट्रपति के निर्देश से उनको उड़ीसा हाईकोर्ट में ये बदली करी गई है। राजस्थान के चुरू जिले के सुजनगढ़ में जस्टिस मोहम्मद रफीक वर्ष 1960 में 25 तारीख को जन्मे थे। आपको बता दूं कि उन्हें संवैधानिक नौकरी संबंधित, जमीन अधिग्रहण, आपराधिक, टैक्स संबंधित, कंपनी कस्टम और एक्साइज आदि अनेक मामलों में महारत हासिल है। वर्ष 2006 मई 15 तारीख को उन्हें राजनाथ या राजस्थान हाईकोर्ट के न्यायाधीश के तौर पर नियुक्ति मिली थी। वर्ष 2019 अक्टूबर 12 तारीख के अंदर वह राजस्थान हाईकोर्ट के कार्यकारी या कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश के तौर पर दो बार सफलता के साथ संपादन उन्होंने अपने कार्य का किया। उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस अक्टूबर तेरह को तारीख को उन्होंने मेघालय हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर शपथ ली और वर्ष 2020 अप्रैल 18 को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के कलेजियम में उनका नाम उड़ीसा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर अनुमोदित करने के पश्चात जस्टिस मोहम्मद रफीक का तबादला मेघालय हाईकोर्ट से उड़ीसा के हाईकोर्ट में हुआ है। सो ये जस्टिस आपके मोहम्मद रफीक है, इनको आप देख सकते हैं। सॉरी ये हैं आपके जस्टिस मोहम्मद रफीक। आप आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। देन निम्नलिखित में से कौन सा अस्पताल कोविड 19 के उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला सरकारी अस्पताल बन गया है? भाई आपका किंग्स जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी जो कि उत्तर प्रदेश की है, ये पहला अस्पताल बन गया है, सरकारी अस्पताल बन गया है जिसने किया है। सो उत्तर प्रदेश में किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय देश का पहला सरकारी अस्पताल बन गया जिसने कोविड 19 रोगियों के लिए प्लाज्मा थेरेपी उपचार को सफलतापूर्वक शुरू किया है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि प्लाज्मा थेरेपी कितनी सक्सेसफुल है इसके ऊपर अभी भी संदेह है। प्लाज्मा थेरेपी की पहली खुराक वह एक अट्ठा फिफ्टी एट वर्षीय कोविड नाइन्टीन मरीज को दी गई। रोगी जो वेंटिलेटर पर था, मरीज ने ठीक होने के संकेत दिए हैं। यदि रोगी सफलतापूर्वक ठीक हो जाता है तो ये प्लाज्मा आधान थेरेपी चिकित्सा की मदद से गंभीर रोगियों को इलाज में एक महान कदम होगा। डॉक्टर भारतीय या आप बोलोगे डॉक्टर भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर, ठीक है, में से अनुमोदन के लिए प्लाज्मा थेरेपी तैयार कर रहे हैं। इसके लिए प्लाज्मा उन तीन मरीजों से लिया गया है जो केजीएमयू अपने कोविड संक्रमण का सफलतापूर्वक इलाज करा करके स्वस्थ हो चुके हैं। आपको बता दूं कि क्या होती है, आपको बता दूं कन्वल्स कन्वल्सेंट प्लाज्मा थेरेपी के बारे में। कन्वल्सेंट प्लाज्मा थेरेपी का उद्देश्य कोविड 19 से ठीक हुए व्यक्ति के खून से एंटीबॉडी का उपयोग करके वायरस से गंभीर रूप से प्रभावित मरीजों का इलाज करना है। खैर मैं आपको एक और बता दूं कि कैसी रिपोर्ट और निकली थी जिसमें ये बोला गया था कि ये न्यूज़पेपर में थी, हालांकि कितनी authentic I have no idea about it, but still मैं आपको बता देती हूँ कि आ, आपके यूनान में कुछ जो गुफाएं हैं वहाँ से आपके काफ़ी चमगादड़ निकले हैं। उन चमगादड़ों में पहले से ही आपका चाइना ने ये थ्योरी डिस्कस करी थी या उन्होंने बताया था कि कोविड नाइन्टीन जैसे वायरस जो है, सार्स जैसे वायरस जो है वो ऑलरेडी इनके बॉडी में है। तो ये भी चीज़ें बोली जा रही हैं कि जो चमगादड़ है उस चमगादड़ की बॉडी में क्योंकि एंटीबॉडीज़ होते हैं, क्योंकि उनकी बॉडी में रहने के बाद भी वायरस चमगादड़ों की जान नहीं जाती है, तो इसलिए उनकी बॉडी में उपस्थित जो एंटीबॉडीज़ हैं उनको परीक्षण करके, उनका टेस्ट करके चमगादड़ों से ही इनकी दवाई बनाने का क्या किया जाएगा, काम किया जाएगा एंड इस सीरीज़ में आगे बढ़ा जाएगा। खैर देखते हैं कि इस रिस्क के साथ में कौन इस प्रोसेस में आगे बढ़ता है या कौन सी कंट्री इस प्रोसेस में आगे बढ़ती है। फिलहाल अभी हमारे पास में जो आपकी कन्वल्सेंट प्लाज्मा थेरेपी है इसका मेन उद्देश्य यही है कि जो ऑलरेडी जो बीमार पेशेंट है जो अब सही हो चुके हैं तो उनकी ब्लड का जो प्लाज्मा है उसे लेकर के उसमें उपस्थित एंटीबॉडी से उपचार किया जाएगा उन सारे के सारे पेशेंट्स का जो कि एक्टिव हैं अभी कोरोना या कोविड नाइन्टीन के केस में। आपको बता दूं कि इस थेरेपी की प्रक्रिया काफ़ी सरल है, जो एंटीबॉडी में समृद्ध कोविड नाइन्टीन मरीज के रक्त पर आधारित है तथा जिनमें रक्त में वायरस से लड़ने की विशिष्ट क्षमता वाले एंटीबॉडी होते हैं। ये एंटीबॉडी कोविड नाइन्टीन से ठीक हो चुके मरीज के शरीर से निकाल करके बीमार शरीर में डाल दिया जाता है। मरीज पर एंटीबॉडी का असर होने पर वायरस कमजोर होने लगता है, जिसके बाद में मरीज के ठीक होने की संभावना बढ़ जाती है। ये एग्जैक्टली उसी तरीके से जिस तरीके से आपने इंडिया में होते थे चेचक, और जब बच्चा जन्म लेता था उसके पहले ही हम लोग चेचक लगा देते, अदरवाइज चेचक से भी कई लोगों की जान गई है इंडिया में और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है उनको चेचक के थ्रू। देन आपको बता दूं, आपके नेक्स्ट प्रश्न में आपसे बोल रहे हैं कि भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को निम्न में से किस हवाई अड्डे को तीन स्तरीय अपग्रेड किया गया है, यानी कि थ्री लेवल का अपग्रेडेशन किया गया है। आंसर आपका है तुट्टीकुड़ी हवाई अड्डा। सो आंसर बी है। अब इसके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं। भाई देखो यहाँ पे लिखा क्या है कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने बंगाल की खाड़ी के रणनीतिक तट के पास स्थित तुट्टीकुड़ी हवाई अड्डे को, जिसे तूतीकोरिन हवाई अड्डे के नाम से भी जाना जाता है, तीन स्तरीय अपग्रेड किया है। इससे इस हवाई अड्डे से उड़ानों की संख्या बढ़ेगी और हवाई अड्डे के विस्तार के लिए अधिक धन प्राप्त हो सकेगा। इसकी हवाई पट्टी को बड़े विमान के अनुरूप बनाया जा रहा है। इस हवाई अड्डे से तिरुवनंतपुरम, कोची और मदुरई के लिए भी उड़ानें शुरू करने की योजना है। खैर अभी तो आपकी कोविड नाइन्टीन की प्रक्रिया में मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा आगे बढ़ पाएगा। तूतीकोरिन तमिलनाडु के दक्षिणी भाग में स्थित है और चेन्नई से लगभग 580 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक छोटा सा हवाई पट्टी के एक साथ एक घरेलू हवाई अड्डा है। यह एक बार में अधिकतम 75 यात्रियों और एक छोटे विमान के लिए पार्किंग की जगह को संभाल सकता है। तूतीकोरिन हवाई अड्डा तूतीकोरिन तुट्टीकुटी से 16.9 किलोमीटर की दूरी पर वगई कुलम में स्थित है। इसके जो स्वामी हैं यानी कि जो इसके ओनर है वो नागरिक उड्डयन मंत्रालय है, यानी कि आपका मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है। इसके प्रचालक जो ऑपरेटर है वो भारतीय विमानपत्तनम या प्राधिकरण है, आपका एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है। इसका जो प्रारंभ हुआ तो वो 1992 28 साल पहले हुआ था। देन आपका नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें आपसे बोल रहे हैं कि मध्य प्रदेश के किस प्रमुख खनन जिले में बच्चों के लिए क्रेच यानी कि शिशु गृह खोले गए हैं। आपको बता दूं कि अनूपपुर में इसको खोला गया है। भारत में मध्य प्रदेश के साथ साथ में आपका एक और स्टेट है जहाँ पे इसको खोला गया है। Centre for science and environment की रिपोर्ट के अनुसार भारत के दो प्रमुख खनन जिलों में जिला खनिज फाउंडेशन कोष के तहत बच्चों के लिए क्रिचे यानी कि शिशु गृह खोले गए हैं। मध्य प्रदेश डिस्ट्रिक्ट, आपको बता दूं कि के, के आपको बता दूं केंदुझर उड़ीसा और अनूपपुर मध्य प्रदेश जिलों में कुपोषण खत्म करने हेतु स्थानीय लोगों एवं नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि गैर लाभकारी संगठन की सहभागिता से शिशु गृह खोले गए हैं। यह एक एकीकृत बाल विकास सेवा कार्यक्रम से अलग है। ध्यातव्य है कि बच्चों के जीवन के प्रथम तीन वर्ष दीर्घकालिक स्वास्थ्य के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण होते हैं, अतः इस कृष या शिशु गृह का उद्देश्य जीरो से तीन वर्ष के बच्चों की पोषण आवश्यकताओं को पूरा करना है। अनूपपुर जिले में लगभग चालीस प्रतिशत कम वजन वाले तथा तैंतीस प्रतिशत बौने बच्चे हैं।
जीरो से तीन इयर्स या तीन वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण संबंधी समस्या को दूर करने हेतु जन स्वास्थ्य सहयोग संस्था से एक समझौते के तहत फुलवारी, इसका नाम फुलवारी है, याद रखिएगा, क्रेच की स्थापना की गई है। देन इसे एक पायलट प्रोजेक्ट के तहत आदिवासी बहुल्य क्षेत्रों में शुरू किया गया है। वर्तमान में कुल छप्पन फुलवारी संचालित किए जा रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद करके रखिएगा। फुलवारी का जो संचालन व्यय है यानी कि ऑपरेशनल कॉस्ट है या एक्सपेंडिचर है, वो वार्षिक अनुमानित खर्च एक लाख रुपए है। डीएमएफ कोष के तहत होगा। पर्यवेक्षकों यानी कि ऑब्जर्वेटरों तथा परियोजना समन्वयकों के वेतन का भुगतान राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत किया जाएगा। बच्चों की देखभाल करने हेतु गांव की महिलाओं को नियुक्त किया जाएगा। तो इससे एक तरीके का एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा एंड साथ ही साथ में आप बोल सकते हो कि ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है कि अगर हम लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ चल रही है मिड डे मील जैसी योजना, जहाँ का मेन पर्पज सिर्फ ये होता है कि बच्चे हमारे विद्यालय में, प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ने ना आए, पढ़ने से ज़्यादा वो अपने एक समय का जो भोजन है उसको प्राप्त करने के सक्षम हो जाए और उनका किसी तरीके से आपका जो पोषण का लेवल है उनकी बॉडी में वो बना रहे। But due to some reasons की आपका अगर आप बात करते हो जो जनजातीय क्षेत्र होते हैं, ट्राइबल एरियाज होते हैं भारत में, जैसे आप मध्य प्रदेश जाओगे, आप छत्तीसगढ़ जाओगे, आप बिहार के दक्षिणी भाग में जाओगे, तो आप देखोगे वहां पे कुछ आपके ट्राइबल एरियाज हैं एंड दीज ट्राइबल एरियाज में काम करने वाले जितने भी आपकी ट्राइब्स होती हैं, जो खनन हैं, उन खनन क्षेत्रों के जो बच्चे हैं उनके पोषण का ध्यान में रखते हुए इसको पूरी की पूरी प्रक्रिया को आपका अंतिम रूप दिया जा रहा है। नाम है इसका फुलवारी और छप्पन फुलवारियों का अभी तक हो चुका है, ये आप देख ही चुके हो यहाँ पे। सो आप देख रहे हो भाई ये आपका इंडिया है और इंडिया में ये है आपका मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश का मैप आपको इस तरीके से नजर आ रहा है, जहां पे जो आपका अनूपपुर है वो यहाँ पे है। तो आप एक इस चीज को याद रखिएगा, जैसे हम लोग क्या पूछा जाता है ना कि यूपी में कि सबसे ईस्टर्न कौन है या सबसे वेस्टर्न कौन है, सबसे ईस्टर्न कौन है, अनूपपुर तो नहीं है। खैर आप देखोगे ये जो है ये आपका सबसे ज़्यादा ईस्टर्न है जिला। अब देखना है ये एमपी पीसीएस के बच्चों को कि कौन सा वो जिला है। खैर आपके नेक्स्ट प्रश्न में आपसे बोला जा रहा है कि दूध दुरंटो स्पेशल ट्रेनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। स्टेटमेंट नंबर वन है, इसमें बोल रहे हैं कि दक्षिण मध्य रेलवे ने चित्तूर से दिल्ली तक दूध की आपूर्ति के लिए दूध दुरंतो स्पेशल ट्रेनें यानी कि दूध के टैंकर शुरू किए हैं। यह रेनीगुंटा और हजरत निजामुद्दीन के बीच चलेगी। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा सही है, आओ पढ़ो इसको, जब पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि क्या है। भाई देखिए 26 अप्रैल 2020 को दक्षिण मध्य रेलवे ने आंध्र प्रदेश के चित्तूर से दिल्ली के बीच में दूध की आपूर्ति के लिए दूध दुरंटो स्पेशल ट्रेनें शुरू की हैं, यानी कि दूध के टैंकर शुरू किए। तो पहला स्टेटमेंट जो है हो गया आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया। देन यह देश के सभी हिस्सों के लिए आवश्यक वस्तुओं के परिवहन को सुनिश्चित करने के लिए रेलवे की निरंतर आधार पर दोनों माल और पार, पार्सल गाड़ियों को संचालित करने के लिए दिए गए लोड के अनुरूप है या नोड के अनुरूप है। हालांकि यात्री ट्रेन सेवाएं तीन मई तक आपकी निलंबित रहती हैं। आपको बता दूं कि निलंबित रहती नहीं है, निलंबित हैं। दिल्ली की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए रेनीगुंटा और हजरत निजामुद्दीन के बीच ये चलेगी। यह प्रस्तावित दो में से पहली दूध दुरंटो स्पेशल ट्रेनें दूध के टैंकर हैं। सो आपके दोनों के दोनों जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल कैसे हैं आपके करेक्ट है, तो आपको ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो चुका है। आपको बता दूं कि ये ट्रेनें तब भी चलाई जाती हैं जब यात्री यात्री ट्रेन सेवाओं को निलंबित कर दिया गया हो। आपको बता दूं कि ट्रेन नंबर 00761 जो आपको याद करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, रेनीगुट्टा हजरत निजामुद्दीन दूत दुरंतो विशेष पार्सल एक्सप्रेस को औपचारिक रूप से 26 अप्रैल की सुबह रवाना किया गया। स्टाफ उतारने के बाद में वही ट्रेनें एन एच एच निजामुद्दीन से ट्रेन नंबर 00762 के रूप में प्रस्थान करेगी। ई एन मार्ग पर ट्रेन परिचालन कारणों से डोन, कचेगुडा, बल्लाल शाह, बल्लार शाह, नागपुर, जुजा, जुजारपुर, भोपाल, बीना, झांसी और पलवल में रुकेगी। सो ये आपके सारे के सारे क्या हैं, स्टॉपेज हैं, आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है। खैर आपका नेक्स्ट प्रश्न आपसे बोला जा रहा है कि हाल ही में समाचार में देखा गया अभ्यास पिच ब्लैक 2020 निम्नलिखित में से किस देश द्वारा संचालित किया जाता है? ये आपका ऑस्ट्रेलिया द्वारा संचालित किया जाता है। अब ये न्यूज में क्यों था? रीजन है भाई, ऑस्ट्रेलिया ने भारत को सूचित किया है कि 27 जुलाई से 14 अगस्त तक चलने वाले उसके प्रमुख बहुपक्षीय यानी कि मल्टीलेटरल वायु युद्ध प्रशिक्षण अभ्यास, इसका नाम पिच ब्लैक 2020 है, को कोविड की वजह से या स्थिति को देखते हुए रद्द कर दिया गया है। अब पिच ब्लैक का जो अगला संस्करण होगा वो 2022 के लिए क्या किया गया है, निर्धारित किया गया है। 2018 में पिच ब्लैक के अंतिम संस्करण में भारतीय वायुसेना ने पहली बार लड़ाकू विमान तैनात किए थे। आपको बता दूं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच रक्षा और रणनीतिक जुड़ाव हाल के वर्षों में तेजी से बढ़ रहा है, खासकर बायलैटरल मोर्चे पर जो नौसेना के सम्मुख सहयोग से आपका ये आगे बढ़ रहा है। पिछले साल की शुरुआत में द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास ओसेनडेक्स में 1000 से अधिक कर्मियों ने भारत के साथ में या के साथ भारत में अब तक के सबसे बड़े ऑस्ट्रेलियाई दल ने भागीदारी भी करी थी या उसमें आपकी देखी गई थी। आपको बता दूं कि पिच ब्लैक अभ्यास एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग स्थापित करने वाला एक कार्यक्रम है जिसमें सभी स्तरों पर सैन्य संबंध बनाने और इनका विस्तार करने वाले क्षेत्रीय गठबंधन और संबद्ध देशों की सेनाओं द्वारा भाग लिया जाता है। इसमें युद्ध के जैसे माहौल बना करके आक्रामक काउंटर एयर और रक्षात्मक काउंटर एयर युद्ध अभ्यास के साथ साथ ज्ञान और अनुभव के आदान प्रदान के लिए भी एक अनूठा अवसर प्रदान किया जाता है। कई लोगों का मानना है कि इस तरीके की जो एक्सरसाइजेज होती हैं वो आपको आ, ये ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हमेशा ही आपकी वॉर की स्थिति हो, तो उस कंडीशन में हमारे सैनिक जो हैं वो किस तरीके से अपने काम कर रहे हैं, वो कितने एक्टिव है रिगार्डिंग their works, तो उसके लिए भी ये आपका बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। और इससे हमें पता भी चलता है कि किस देश की कितनी कैपेसिटी है, मल्टीपल देशों की कितनी कैपेसिटी है, एंड इन फ्यूचर आपकी जो प्रॉज हैं एंड आपके जो कॉन्स हैं उनसे हम अवेयर रहेंगे, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देन आपको बता दूं आपका नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें आपसे बोल रहे हैं कि हाल ही में जारी की गई विश्व सैन्य व्यय 2019 की रिपोर्ट में रुझानों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? यह report Stockholm International Peace Research Institute यानी कि सिपरी द्वारा जारी की जाती है, बिल्कुल करेक्ट है। चीन दो सौ इकसठ बिलियन डॉलर का दूसरा सबसे बड़ा खर्च करने वाला देश है, this is also equally correct. Then Bharat 2018 में चौथे स्थान से बढ़कर के 2019 में तीसरे स्थान पर पहुंच गया। भाई आपका 1, 2 और 3 तीनों के तीनों बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। यहाँ पे इसके बारे में देख भी लेंगे कि जो आपकी सिपरी है ये एक स्वीडिश थिंक टैंक है।
तो Swedish think tank Stockholm International Peace Research Institute ने trend in world military expenditure 2019 नामक रिपोर्ट जारी करी है। इसका नाम जरूर याद करिएगा, trend in world military expenditure. आपको बता दूं कि सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट ने 2020 में वैश्विक स्तर पर सैन्य खर्च का विश्लेषण यानी कि एनालिसिस किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2019 में वैश्विक सैन्य खर्च सब, वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी का 2.2% हिस्सा है, यानी कि 2019 में ये 7.2% अधिक था, जो 2010 की तुलना में बहुत ही अधिक है। साल 2019 में कुल वैश्विक सैन्य खर्च बढ़कर के 1917 बिलियन डॉलर हो गया है, जिसमें 2018 के मुकाबले करीबन 3.6% की वृद्धि देखी गई है। तो इस वृद्धि को आप याद करके रखिएगा क्योंकि हम इसको देखते हैं। आपको बता दूं कि जो टॉप फाइव लार्जेस्ट स्पेंडर हैं इन ईयर 2019, उसमें सबसे पहले स्थान पर है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका 732 बिलियन डॉलर के साथ में, चाइना दूसरे नंबर पे 261 बिलियन डॉलर के साथ में, इंडिया तीसरे नंबर पे आ गया अपने चौथे नंबर से 71.1 बिलियन डॉलर के साथ में, देन आपका रशिया है 65.1 बिलियन डॉलर के साथ में, फिर आपका सऊदी अरेबिया आता है जो कि इकसठ दशमलव नौ बिलियन डॉलर के प्लेस पे आता है, यानी कि फिफ्थ प्लेस पे आता है। ये पहला मौका है जब दो एशियाई देश सैन्य खर्चों के मामले में शीर्ष तीन देशों में आपके शामिल हैं। तो आप देख ही रहे होंगे यहाँ पे इंडिया है, इंडिया के साथ में सऊदी अरेबिया भी है। भारत ने 2019 में रक्षा पर करीबन 71.1 बिलियन का खर्च किया है, जो कि उसके सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी का 2.4% हिस्सा है। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, चाहे वो आपका यूपीएससी का एग्जामिनेशन हो, चाहे वो UPPSC का एग्जामिनेशन हो, चाहे वो अदर स्टेट एग्जामिनेशन हो, दिस पॉइंट आपको याद करना ही पड़ेगा। देन आपको बता दूं कि जिसके कारण वह 2018 के चौथे स्थान से 2019 में आपका तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। आपके नेक्स्ट प्रश्न में आपसे बोल रहे हैं भाई ये वृद्धि याद रखिएगा कि 2.4% की वृद्धि है और ये आता है एग्जामिनेशन में, इसको गांठ बांध के रख लीजिएगा कि आएगा। आपसे बोला जा रहा है प्रश्न में कि केंद्र सरकार ने औद्योगिक विवाद अधिनियम के प्रावधानों के तहत बैंकिंग उद्यमों को 21 अक्टूबर तक छह माह की अवधि के लिए सार्वजनिक उपयोगिता सेवा घोषित किया है। औद्योगिक विवाद अधिनियम किस भारतीय कानून को नियंत्रित करता है? भाई ये आपके श्रम कानून को नियंत्रित करता है। अब देखिएगा जितने भी आपके बैंकिंग कर्मचारी हैं उनको हड़ताल करने का अधिकार समाप्त हो गया है। इसके तहत आपको बता दूं कि केंद्र सरकार ने औद्योगिक विवाद अधिनियम के प्रावधानों के तहत बैंकिंग उद्योग को 21 अक्टूबर तक छह माह की अवधि के लिए सार्वजनिक उपयोगिता घोषित कर दिया है। ऑब्वियस है कि आपका बैंकिंग क्षेत्र के लोगों के द्वारा ये बहुत ही किया जा रहा था कि हम भी इंसान हैं, हमें भी चाहिए आपका कोविड नाइन्टीन के दौर में। भाई भारत की अर्थव्यवस्था आपकी जिम्मेदारी पे है, आपके कंधों पे है, तो हम आपको कैसे छोड़ सकते हैं। खैर ये एक प्रॉब्लम तो है ही, बट स्टिल हम घर से भी काम कर सकते हैं। आपको बता दूं कि आपका जो आगे का स्टेटमेंट इसमें लिखा हुआ है कि केंद्र सरकार के द्वारा की गई इस घोषणा का अर्थ है कि विवाद अधिनियम लागू रहने की अवधि तक बैंकिंग उद्योग के कर्मचारियों व अधिकारियों द्वारा कोई भी हड़ताल आयोजित नहीं की जाएगी। सो ये आपका सार्वजनिक सेवा का आपका क्या हो गया, एक मुद्दा बन गया है। यह निर्णय श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा कोरोना वायरस 2019 कोरोना वायरस नाइनटीन महामारी के मद्देनजर लिया गया है। ध्यातव्य है कि कोरोना वायरस के कारण लागू किए गए लॉकडाउन के प्रभाव स्वरूप भारत की आर्थिक गतिविधियों की काफी अधिक प्रभावी हुई हैं। बैंकिंग उद्योग को सार्वजनिक उपयोगिता का सेवा क्षेत्र घोषित करने का प्रमुख उद्देश्य कोविड नाइन्टीन महामारी के फलस्वरूप आर्थिक संकट का सामना करके कर रहे ग्राहकों को सुरक्षा एवं बेहतर सेवा प्रदान करना है। उल्लेखनीय है कि बैंकिंग उद्योग में एक दर्जन से अधिक कर्मचारी और अधिकारी यूनियन संघ है, जो समय समय पर सदस्यों के वेतन जैसे विषयों से संबंधित मुद्दों को लेकर हड़ताल के रूप में अपना विरोध दर्ज कराते हैं। किंतु इस नियम के तहत आपका बाद या जो आपका नियम आया उसके बाद आपका छह महीने तक क्या छह महीने की अवधि के लिए ऐसा कोई भी काम या हड़ताल आपकी जो है वो संभव नहीं हो पाएगी। आपको बता दूं कि औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस भारतीय श्रम कानूनों को नियंत्रित करता है। इस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य भारतीय उद्योगों की कार्य संस्कृति में सद्भाव और शांति को सुरक्षित करना है। यह अधिनियम केवल संगठित क्षेत्र पर लागू होता है। मैं आपको फिर से बता दूं कि आ, इस दौरान में हड़ताल करना किसी भी तरीके की, चाहे वो आपका एम्बुलेंस सेक्टर हो, चाहे वो आपके वॉरियर्स हो, चाहे वो वॉलंटियर्स हो, सभी के लिए बहुत ही गलत चीज़ है, क्योंकि इस वक्त में सबको कोऑपरेट करना है, तब हमारी नेशन आगे जा पाएगा। तो इस स्पिरिट के साथ में आपको आगे बढ़ना है। आपको बता दूं कि सरकार के ऐसे कई फैसले हैं जिससे बैंक यूनियन सहमत नहीं है। उदाहरण के लिए कई बैंक यूनियन को यूनियनों ने बैंक विलय का विरोध किया, इतने सारे बैंक्स का विलय हो गया। आपको बता दूं कि यूनियनों ने विलय के लिए सहमति नहीं दी क्योंकि उनका मानना था कि बैंकों के समेकन से शाखाएं बंद हो जाएंगी और लोगों का जो रोजगार है वो भी छिन जाएगा। देन आपका आज का आखिरी प्रश्न है, इसमें आपसे बोल रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट द्वारा चार साल के लिए प्रतिबंधित प्रोहिबिटेड किया गया है? झुमा या झूमा खातून को किया गया है, क्यों किया गया है देख लो भैया करके। सो, लगभग दो साल पुराने डोपिंग मामले में प्रतिबंधित पदार्थ स्टेरॉइड के परीक्षण के लिए सकारात्मक परीक्षण करने वाली विश्व की एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट द्वारा मध्य दूरी की धावक झुमा खातून को चार साल के लिए प्रतिबंधित किया गया है, जिसे एनडीटीएल पता लगाने में वह विफल रही थी। आपको बता दूं कि गुवाहाटी में जून 2018 में नेशनल इंटर स्टेट चैंपियनशिप के दौरान एकत्र किए गए इकतीस वर्षीय खातून का डोप नमूना national dope testing laboratory NDTA द्वारा परीक्षण किया जाने पर रिजल्ट नकारात्मक आया था। जुमा ने गुवाहाटी की राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय चैंपियनशिप में 1500 और 5000 मीटर में कांस्य पदक जीता हुआ है, लेकिन उस समय राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला द्वारा की गई जांच का रिजल्ट निगेटिव आया था। विश्व डोपिंग निरोधक एजेंसी वाडा ने इसके बाद कनाडा के मॉन्ट्रियल में स्थित लैब में खातून के नमूने की जांच कराई, जिसमें डिहाइड्रोक्लोरोमेथाइल, भाई नाम याद रखिएगा, डिहाइड्रोक्लोरोमेथाइल टेस्टोस्टेरोन की मात्रा पाई गई और जांच पॉजिटिव पाई गई है। सो, इसका नाम याद रखिएगा क्योंकि ये भी आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि वो क्या था, वो कौन सा स्टेरॉइड था जिसको लेकर के आपकी जो जुमा खातून थी जिनकी रिपोर्ट जो है वो वाडा में पॉजिटिव आई थी। खैर ये हैं आपकी जुमा खातून, इनको देख लीजिए भाई। आप सारे काम अच्छे करते हैं लेकिन ये आर्टिफिशियल चीज़ें आपके शरीर को देने का कोई भी सेंस नहीं बनता है। आपको वाडा के बारे में बता दूं, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के बारे में। तो इसका फाउंडेशन 10 अप्रैल 10 नवंबर 1999 को हुआ था, 10 नवंबर 1999 को। इसका जो मुख्यालय है वो मॉन्ट्रियल कनाडा में है। तो ये आप लोग मॉन्ट्रियल ट्रिटी के बारे में भी सुना होगा आप लोगों ने, कनाडा आपको याद रखना है। इनके जो डायरेक्टर जनरल है या महानिदेशक है उनका नाम है ओलिवियर निगली एंड इसके जो अध्यक्ष है उनका नाम है विटोल्ड बांका। देन इसको आपको याद रखना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये आपका क्या है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का एक आपका लोगो है। देन ये आपके आज की Current Affairs हैं एंड आई होप कि सारे के सारे जो Current Affairs हैं आप लोगों को अच्छे लगे होंगे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली टू डेली आपकी एक प्रोसेस बन जाती है, आपकी लर्निंग एबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। और ऐसा नहीं है कि आपका उसी दिन का ऑन द स्पॉट वही चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, प्रोवाइड कराई जाती हैं। वो चीज़ें जो आपके एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है इस, इस सीरीज़ में आपके साथ में डिस्कस करना हमारा मेन उद्देश्य है। सो आई होप कि आपको ये अच्छा लगा होगा एंड प्लीज़ अपने साथ साथ में दूसरों को भी कोऑपरेट करने की कोशिश की तरफ लेके जाइए। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे हैं जो कि मानवता को शर्मसार करते हैं कि भाई आप इस वक्त में जब वॉलंटियर्स, पुलिसकर्मी आपके कोरोना पॉजिटिव निकल रहे हैं, पूरे दिन मेहनत करने के बाद में, पानी ना प्राप्त होने के बाद में भी, तब भी आपको उनके ऊपर पथराव करना है। तो ये चीज़ें, एक्टिविटीज़ अच्छी नहीं है। खैर ये आपके खुद के समझने वाली चीज़ है और आप इसके साथ में मुझे लगता है कि आगे इसी मैसेज को कन्वे करते रहेंगे। Thank you for watching the session, bye bye, tata, take care and फिर मिलेंगे आपसे। Thank you.